षष्ठः पाठः। अकारांत पुल्लिंगम। शब्दों के जिन रूपों से पुरुष जाति का बोध होता है, उसे पुल्लिंग कहते हैं। संस्कृत के मूल शब्दों के अंतिम वर्णों के आधार पर उन शब्दों का नामकरण होता है। इस पाठ में हम सब अ से अंत होने वाले अर्थात अकारांत पुल्लिंग शब्दों के बारे में ही पढ़ेंगे। तीनों वचनों में इनके रूप निम्नलिखित हैं। मानव ह्यूमन बींग्स। शब्द बालक, एकवचनम, द्विवचनम, बहुवचनम। बालकः, बालकौ, बालकाः। अध्यापक, अध्यापकः, अध्यापकौ, अध्यापकाः। चिकित्सक, चिकित्सकः, चिकित्सकौ, चिकित्सकाः। सैनिक, सैनिकः, सैनिकौ, सैनिकाः। कृषक, कृषकः, कृषकौ, कृषकाः। पशु पक्षी एनिमल्स एंड बर्ड्स। शब्द सिंह, एकवचनम, द्विवचनम, बहुवचनम। सिंहः, सिंहौ, सिंहाः। गज, गजः, गजौ, गजाः। मयूर, मयूरः, मयूरौ, मयूराः। अश्व, अश्वः, अश्वौ, अश्वाः। मकर, मकरः, मकरौ, मकराः। प्रकृति नेचर। शब्द मेघ, एकवचनम, द्विवचनम, बहुवचनम। मेघः, मेघौ, मेघाः। पर्वत, पर्वतः, पर्वतौ, पर्वताः। वृक्ष, वृक्षः, वृक्षौ, वृक्षाः। पादप, पादपः, पादपौ, पादपाः। निर्झर, निर्झरः, निर्झरौ, निर्झराः। स्थल प्लेसेस। शब्द विद्यालय, एकवचनम, द्विवचनम, बहुवचनम। विद्यालयः, विद्यालयौ, विद्यालयाः। प्रासाद, प्रासादः, प्रासादौ, प्रासादाः। चिकित्सालय, चिकित्सालयः, चिकित्सालयौ, चिकित्सालयाः। पत्रालय, पत्रालयः, पत्रालयौ, पत्रालयाः। वस्तुएं थिंग्स। शब्द चमस, एकवचनम, द्विवचनम, बहुवचनम। चमसः, चमसौ, चमसाः। चषक, चषकः, चषकौ, चषकाः। घट, घटः, घटौ, घटाः। शरीर के अंग बॉडी पार्ट्स। शब्द कर्ण, एकवचनम, द्विवचनम, बहुवचनम। कर्णः, कर्णौ, कर्णाः।
हस्त, हस्तः, हस्तौ, हस्ताः। पाद, पादः, पादौ, पादाः। दंत, दन्तः, दन्तौ, दन्ताः। ओष्ठ, ओष्ठः, ओष्ठौ, ओष्ठाः।